आपकी लाइफ कितना में बुरा टर्न क्यों न ले फिर भी छोटी-छोटी चीज़ों में खुशी ढूड़ना ये बहुत ही इंपोर्टेंट है इस ब्यूटिफुल मैसेज के साथ आज की मुवी आती है Christmas in August 1998 की Korean मुवी आज में आपको explain करने वाला हो ये की love story है तो जल्दी से शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा main character वान हमें उठता हुआ दिखता है आज का जोए दिन है इसके लिए heart होने वाला है इसे hospital में जाना होता है जब वह वहाँ पहुचता है तो आएक छोटी से लड़की खेल रही होती है इसे खेलता देख वह हसने लगता है और उस छोटी से लड़की को भी हसाता है इसका आज diagnosis हुआ है पर यह कुछ अच्छा नहीं है वान फिर directly अपने school में आ जाता है जब वह छोटा था तब जिस तरह से खेलता था उसी तरह से सब चीज़े try करकर देखता है फिर वह ground पर बैठता है सब बच्चे जो खेल रहे होते हैं इन्हें observe करता है यहामें कहता है कि जब मैं छोटा था तब मैं ऐसे ground के बाहर बैठता था और सब को देखता था यह कैसी खेल रहे है यहामेशा में देखता रहता था वान कहता है कि आज मुझे realization हुआ है जैसी मेरी mother गुजर चुकी है उसी तरह से मैं मेरा brother मेरी sister हम सब इस दुनिया से चले जाने वाले है वान फिर अपने shop में आ जाता है यह photography करता है और अगो जहरा उसेगरा का भी काम कर देता है यहाए एक लड़की आती है वो उसके photo देखकर बोलती है यह कुछ अच्छे नहीं आया है वान कहता है कोई बात नहीं हम फिर से निकाल लेंगे वान के photographs अच्छी लगे तो कितने वान वहाता है यह जब सब हो जाता है तो अकेला वो जाड के नीचे बेटता है वो यहाँ सोचने लग जाता है उसे अब बहुत बुरा लग रहा है जब वो ऑस्पिटल में गया था तो उसे मालूम था कि उसका diagnosis बहुत बुरा होने वाला है इसके बास बहुत कम दिन अब वान उसे कहता है कि थोटी देर बाद आओ अब वो कुछ भी काम नहीं करना चाता यह जित से अंदर आ जाती है और जो फोटो उसे कॉपी करने है यह सब उसे दे देती है वान फिर एक जरा गोली लेता है और अपने काम को लग जाता है थोड़ा फ्रेज होने के बाद वो इस लड़की के पास आता है यह जो लड़की है यह हमारा मेन क्यारेक्टर है इसका नाम हरीम है रीम के लिए वान एक आइसक्रीम लेकर आता है यह उसे देता है वो उसे अपने फादर के साथ रहता है यह दोनों बहुत यह अच्छे कुख होते है इनकी मदर नहीं है तो व पारिश का मोसम अब शुरू हो चुका है निज दिन वान जब पेट्रोल भर रहा होता है तो उसे फिर से रिम दिखती है वो उसे वहाँ गुर्मानिंग करता है जो अपने स्टुडियो में होता है तो कुछ बच्चे उसे घेरे हुए होते है उन्हेंने उसे रोल लाकर दिया होता है और इनलाज करने वाले होते है यह सब उनकी स्कूल की लेड़कियों की फोटोज होती है यह बहुत ही चोटे चोटे बच्चे होते है और जखट रहे होते है तुमारी गल्फ्रेंट कौन सी है मेरी गल्फ्रेंट कौन सी है यह बहुत ही क्यूट वोन को लगता है अपने घर जा रहा होता है, तभी रस्ते में उसे उसकी ex-girlfriend डिखती है, वो गाड़ी रोकता है और उसे पुछता है, तुम कब वापस आई, वो अभी अभी वापस आई हुई होती है, उसे कहता है कि तुम थोड़ी भी नहीं बतली, ये भी कहती है कि तुम भी जरा भी नही चुकी है, क्या तुम उसे मिले, वो अन ये subject टाल रहा होता है, वो अलग अलग subject लेकर आता है, वो कहती है कि तुम अभी भी उससे प्यार करते हो, वो अन इस पर जाता ध्यान नहीं देता, नेक्सिन में हमें दिखता है कि रिम जो है, ये पार्किंग टिकिट देने वाली पुलिस है, वो अन भी भुश से जा रहा होता है, तो ये क्या करती है, उससे पता चलता है, रिम किसे से जगड़ रहे होती है, वो अन जब अपने studio में पहुचता है, थोड़े देर बात रिम भी वहा आ जाती है, लोगों के साथ जगड़ कर रिम फ्रस्टेरेट होती है, और यहां आकर उसे कहती है कि मैं यहां ज़रा ठक चुकी हूँ, मैं यहां ज़रा अराम करना चाहती हूँ। उसे गर में रग रहे होती है तो वॉन जाकर पंखा भी एड़्जेस्ट कर देता है। रीम वॉन से पुश्टी है क्या तुम लियो हो, तुम्हारा जम ऑगस्ट में हुआ था तो फिर वो कहती है कि मैं लियो के साथ बहुत ही कंपेटिबल हूँ। वॉन से उसका एज पुश्टी है, वो केस करती है कि 30 के उपर हुआ है। रीम अपने 20s में ही होती है, रीम उसे पुछती है कि अब तक तुमने शादी क्यों नहीं की, वान उसे हसते हों कहता है कि उसके दो बच्चे है, रीम उस पर बेलियों नहीं करती है और कहती है कि तुम्हारे कपड़ों से नहीं लगता कि तुम्हारे दो बच्चे होंगे, य यह में दिखता है, वोन के फादर ने आज सब कुछ बनाया होता है, वोन के फादर ने आज सब कुछ दिनर वगरा बनाया होता है, उसकी सिस्टर, उसकी बेटी, उसकी ब्रदर इनलो, यह सब वहाँ आये होए होते है, वोन की सिस्टर खाने की तारीफ करती है, वोन के फादर वोन उसको पास करता है और आगे चला जाता है रिम को लगता है कि चला जा चुका है पर यूटन लेकर उसकी help करने के लिए आ जाता है उससे पीछे पेटाता है और उससे जहाँ जाना है वहाँ छोड़ देने वाला होता है बाइक ज़रा फास चलाता है जिससे रिम उसे पकड़ ले वहाँ उससे पुछता है क्या तुम्हारा कोई बॉइफ्रेंड है वो कहती है क्यों नहीं है वो कहती है कि मुझे कोई interesting मिला ही नहीं है वोन उसे कहता है कि मैं sure हूँ कोई ना कोई तो interesting तो भी मिली जाएगा वोन फिर अपने shop में आ जाता है तो उसके ex-girlfriend वहाँ आती है इसके ex-girlfriend का जो पती है यह बहुत यह abusing है और बहुत जादा drink भी करता है उसकी sister ने यह सब उसे बताया था अब यह इसके पास आये है तो उसे अंदर बिठाता है अपनी जो 20 साल पुरानी यादे होती है वो फेस से ताजा करने ही कोशिश करता है वोन जो था वो अपनी ex-girlfriend की जो डायरी थी चुरा लेता था और वो पढ़ लेता था इन दोनों में बहुत ही fight हो जाते थी यह moment याद करकर यह दोनों smile करते है वोन उससे कहता है कि अब तुम्हारे दू बच्चे है उसकी ex-girlfriend उससे कहती है कि तुमने अब तक शादी क्यों ने की वोन कहता है कि मैं तुम्हारा वेट कर रहा था यह वो मजाक में कह रहा होता है पर यह थोड़ा सा सही भी होता है इस ex-girlfriend ने सुना है कि वोन बिमार है इसलिए उससे देखनी के लिए वो आई है उसी यह पूछती भी है वोन कहता है कि इतना जादा कुछ सीरियस नहीं है मैं ठीक हो जाऊंगा वोन फिर हमें बस में दिखाये गया है वो कहता है कि टाइम के साथ हम बहुत जादा बजल जाते है हम दोनों में बहुत सारी awkward conversation हुई पर last में मेरे studio में उसका जो photo था उसने मुझे वो निकालने के लिए बोला वो कहता है कि जो भी चीज़े होती है वो time के साथ fade होती जाती है प्यार का भी ऐसा ही होगा ऐसा उसे लगता है ने इस दिन वो studio में होता है तो रिम फिर से काम लेकर आती है वोन उसके लिए बड़ा सा आईस्क्रीम का पैक लेकर आता है रिम में वोन के साथ share करती है वोन जब ये खाता है तो उससे कहती है तुमारे खाने की style से मुझे पता चल जोगा है कि तुम अकेले लड़के थे वोन केता है कि क्या तुमारे बहुत सारे बरदर सिस्टर थे वो कहती ही कि मेरे 5 बरदर सिस्टर थे जब भी कुछ खाने के लिए आता था तो हम उस पर जबग पड़ते थे ये बहुत ही अच्छा मोमेंटे शेर करते है निक्सडे हमें दिखता है कि रिम जिसी भी रिस्टरान में जाती है वहाँ के सब कस्टमर सुहाज ही चले जाती है क्योंकि पार्किंग डिकेट उन्हें देश सकती है तो इसलिए रिम को अब कोई भी रिस्टरान सर्व नहीं करता क्योंकि उतने टाइम तक उनका बिजनेस है नहीं होता रिम फिर अपने फ्रेंड के साथ बाहरी पास से लेकर खाती है वहाँ भी रस्ते से जा रहा होता है और उसे देख लेता है वो टर्न लेकर इसके पास आ जाता है वोन ने बहुत सारी ग्रोसरी जवगरा लाई होई होती है रिम भी उसके पास आती है इसके बारे में उससे पुछती है वोन कुक कर सकता है यह देख कर उसे बहुत खुशी होती है रिम की फ्रेंड वान को सही तरीके से देखने के लिए उसके स्टूडियो में काम लेकर आती है रिम धक कर गाड़ी में सोच चुकी होती है इस रात अपने फ्रेंड के पास वान आता है उसका जो फ्रेंड होता है ये कराटे इंस्टरक्टर होता है यह दोनों फिर पार्टी करने के लिए होटेल में आते हैं या बहुत सारी दारों बगरा पीते हैं वो जो अपनी जवायनी और बच्पन के मुमेंट है वो सब शेयर करते हैं वान कहता है यह कैसे तुमने बुचर की डॉटर को डेट किया था यह सुनकर वो दोनों हसने रख जाते हैं रात में बहुत ही पी लेते हैं फिर भी वान को अभी भी ड्रंक होना होता है वान स्टीट पर लड़ खड़ाते हुए जाता है अपने फ्रेंड को मना ही लेता है कि उसे और ज़्यादा पीनी चाहिए नेकसिन में हमें डारेक्ली पुली स्टेशन में दिखाए गए है बहुत ही ज़्यादा ड्रिंक करकर इसने फाइट ले ली थी जब पुली स्टेशन में होते हैं तो आवाजे उससे लिए बहुत ही ज़्यादा हो जाती है यह सब को चुप रहने के लिए बोलता है यह अपना कंट्रोल वो लूज कर देता है जिस तरह से वो लाइफ का कंट्रोल लूज कर रहा है पर इसके लिए कुछ जादा वो करने ही सकता पर अब वो यहाँ चिला कर अपना जो गुसा है यह सब कुछ निकाल लेता है उसरे दिन लाइफ के बारे में पुछते है, वान पुछता है कि तुम्हारा जॉब तुम्हें कैसा लगता है, वो कहती है कि ठीक है, जॉब तो जॉब ही होता है, वान के जॉब के बारे में वो पुछती है, पर इसमें जादा वो थौट नहीं देता, रीम का आज पेचे काया हुआ होत इसका जो sun होता है वो कहता है कि आज तुमारे एक फोटो निकालनी है ये old lady थोड़े साल में मर जाएंगी इसकी जो frame होगी इसके लिए फोटो जाहिए इसलिए फोटो निकालती है old lady को ये फोटो नहीं निकालना होता पर उसका sun उसे force करता है next scene में हमें दिखता है कि one एक ज जरूर ये share करूंगी वान भी इसके लिए मान जाता है और वह आज रात साथ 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 बजे उसके पास आने वाली होती है ये कि अमरेला शेर करते है रीम को जरा rain लग रही होती है तो अपने पास उसे खिश लेता है उसे वह बारिश नहीं लगने देता जब रात होती है तो और भी बारिश आ रही होती है और वान रिम का ही अंतिजार कर रहा होती है थोड़ी देर बाद जो ओल लेड़ी की फोटो उसे ली थी वह बहाँ जाती है ये ओल लेड़ी अब सजदज कर जरा आई है ये वान से कहती है कि तुमने मेरा फोटो लिया था वो उसे इस फोटो में लगना है ये ओल लेडिय उसे पुछती है क्या तुम मेरी और एक फोटो लोगी है थो कहती है crazy मेरे पास पेसे नहीं है वह लेने वाला बास बशा कॉछ से नहीं लेने वाला वान उसे पुछता है कि कल तुम क्यों नहीं आई थी रिम कहती है कि मेरा मन नहीं था इसलिए वो नहीं आई थी वो जॉब के लिए फिर वहाँ से निकल जाती है यह ज़रा पास आ चुगे थे इसलिए रिम ने ज़रा सा डिस्टन्स मेंटेन किया था नेक सिन में हमें दिखता है वान के जो फ्रेंड्स होते हैं इनकी रियूनियन हो रही होते हैं बच्पन में यह सब जो गेम खेलते थे यही गेम वो आज फिर से खेलते हैं जैसा वान अपने जवानी में महसुस करता था जिस तरह से वो फन करता था वो फिर से उसे एक बार जीना है और यही यह सब हो रहा होता है इस गेम्स में उसका एक फ्रेंड हार जाता है और उससब पर जीना है लग जाता है मैं जब छोटा था तब भी ऐसा होता है और अब बढ़ा हो चुका हो तो भी ऐसा ही हो रहा है सब इस पर बहुत ही हसने लग जाते है वान भी बहुत ही खुश होता है अपने फ्रेंड्स के साथ एक पड़ा सा गुरूप फोटो लेता है वान जब घर पर होता है तो उसके फादर टीवी देख रहे होता है उसे एक डिस लगाने के लिए बोलते है वान कहता है कि जो टीवी हैंड्लिंग वेगरा है वो सब आपको आना चाहिए वान जो है जादा दिनों के लिए इस दुनिया में नहीं रहने वाला इसलिए टीवी के हैंड्लिंग वो अपने फादर को सिका रहा होता है टीवी चलाने के जो इंस्ट्रक्शन होते हैं यह भी अपने फादर के लिए वो लिखता है जब शाम होती है तो रिम वान के पास आती है उनकी जो उस दिन डेट थी वो नहीं होई थी तो इसलिए आज ये शाम उसके साथ वो स्पेंट करने वाली है रिम मेकप वहरा लगा कर आई हुए होती है तो वो न उस पर आसता है ये दोनों फिर ज़रा ड्रिंग करते है और वो न उसे पुछता है कि तुम विकेंड्स वहरा क्या करती हो वो कहती है कि मैं जाहत दर सोती हूँ वो वो न से पुछती है वोन केता है मैं कपड़े दुता हूँ आयर निंग करता हूँ यह सब इन दोनों के बोरी इन लाइफ हो एक दूसरे को बताते है रिम फिर केती है मेरी जो फ्रेंड है यह अम्यूजमेंट पार्क में काम करती है इन डारेकली उसे फिर से डेट पर पूछ रही होती है यह दोनों फिर हमें डारेकली अम्यूजमेंट पार्क में दिखाए गए है यह बहुत ही अच्छा सा डेश पेंट करते है यह दोनों फिर सा आईस्क्रीम घाते है दोड़ते है फ्रूट्स घाते है यह दोनों आज बहुत ही खुश होते है जब ये रात में रस्ते से चल रहे होते है तो Won उसे एक स्टोरी सुनाता है ये एक स्केरी स्टोरी होती है वो उसे कहता है कि जब मैं आर्मे में था तो मैं और मेरा फ्रेंड एक दिन सो रहे थे मुझे लगा था कि वो मेरे फ्रेंड से आ रही थी पर बात में हमें पता चला यह वहाँ एक डेट बोड़ी है उसे लगा था कि जो आदमी मर चुका है यह फार्ट कर रहा था वान केता है कि हम दोनों मरने के बाद भी घोश बन जाएंगे यह उसे बहुत ही नैचरल लगता है रात में वान को बहुत ही तकलिफ होने लग जाती है उसे अप होस्पिटल में एडमेट कर दिया चाता है रिम इस डेट के बाद बहुत ही खुश हो जाती है वो रात में भी वान की बारे में ही सोच रही होती है जो वेर स्टोरी वान ने उसे बताई थी यही स्टोरी अपने फ्रेंड को बता कर बोर करती है नेक्स दिन जब रिम काम पर जाती है तब उसे पता चलता है कि उसका स्टांस पर होने वाला है यह सुनकर उसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है यह फिर वोन के शॉप में आती है पर यह शॉप क्लोस्ट होती है यह यहाँ बहुत ताइम तो रुखती है पर यहाँ कोई भी नहीं आता थोड़ी दिनों के लिए वो यहाँ से बाहर जाने वाली होती है तो इसलिए वोन के लिए एक लेटर लिखती है जो यहाँ से गुजर रही होती है तो उसके स्टूडियो में ये लेटर वो डाल देती है दो-तीन दीन गुजर जाते है पर फिर भी ये स्टूडियो ओपन ही नहीं होता वान अभी भी होस्पिटल में होता है ये बहुत सारे लेटर स्टूडियो में डालती है One की sister hospital में उसके साथ होती है One जब सोया हुआ होता है तो अससबने में हसने लग जाता है जब वो उठा है तो One की sister उसे चिडाती है कि ऐसा का dream तुमने देख लिया उससे कहीए थी है कि तुमाई कोई भी girlfriend तुमें देखने के लिए नहीं आई उसे चिडा रही होती है रीम अपने फ्रेंज के साथ एंजॉई करने के लिए लब में आती है पर यहाँ भी उसे बहुत ही अकेला मैसूस होता है वान उससे मिलने ही रहा तो इससे वो रोने लग जाती है रात में वान के स्टूडियों बहुत जाती है और कुस्य में खिड़की को तोड़ देती है अब थोड़ी दिन गुजर जाते है और वान अपने स्टूडियों में आता है जो खिड़की रीम ने तोड़ दी थी उसने रिपेर कर दी है अपने जो लेटर्स थे वो भी सही से रखकर वो चली गई है वो अण जब आता है तो उसके लेटर्स पढ़ता है वो उनको लगता है कि उसे भी रीम के लिए एक लेटर लिटना चाहिए एक लेटर उसे लिखता है उसे ढूड़ने के लिए निकल पढ़ता है वो जहाँ जॉब करती थी वहाँ पोच जाता है या उसे पता चल जाता है कि रीम नेक्स जगा कहा काम कर रही है रीम जहाँ काम करती है वहाँ उसे देखकर वो चला जाता है अपनी स्टूडियो में फिर वो आता है रीम को जो फोटो थी जो उसने ली थी वो देखता है उसके जो अलबम से, बच्पन से, उसकी जो भी सब फोटो से यह वो देखता है एक बाद सब चीजों को याद करता है और हसता है अपने खुद के फ्रेम के लिए खुद की फोटो हो लेता है अब हमें डारेक्ली उसकी जो फोटो है, वो फ्रेम ही दिखती है अब WAN मर चुका है रिम को WAN ने जो लेटर लिखा था वो अब मिल चुका है रिम WAN के स्टूडियो की यहा आती है WAN अपने स्टूडियो के बाहर उसका पॉर्टफोलिय लगाता है उसने जो सब अच्छे फोटोस लिये है वहा लगाता है उसमें रीम का भी photo उसने frame करकर लगा होता है यह photo देखकर रीम को बहुत अच्छा लगता है रीम को वन ने जो later लिखा था हो में अब बढ़कर सुनाया जाता है इस later में वन ने लिखा उता है कि मुझे हमेशा लगा था ये जो love की feeling है ये photo graphs की तरह होगी टाइम के साथ यह फेट हो दी जाएगी पर तुमारे लिए मेरा जो प्यार है यह हमेशा मेरे हाट में रहेगा मेरे लास्ट मुमेंट में हूँ और उससे प्यार करता है इसा उस लेटर में उसने लिखा होता है उसे और थैंक्यू और गुडबाई लिखकर यह रेटर खतम कर देता है रेम फिर हमें इस फ्रेम से चली गई है यह दिखता है और सिर्फ वान का फोटो स्टूड़े उसकी यादे यह सब बाकी है यह मुवी यही खतम हो जाती है मुवी में वान का गैरिक्टर उससे हमेशा से पता था कि अब वो थोड़े दिन में मरने वाला है इसने कभी भी इसका ज़दा टेंशन ने लिया उसकी जो सब यादे थे उसने फिर से जी थी के फ्रेंट के साथ उसने फिर से रियूनियन की थी उसकी जो एक्स गल्फेंट थी उससे वो हार्ट ब्रोकन था पर फिर से रिम के पैर में वो पढ़ चुका था जब भी हो रिम के साथ होता था तो दिल खोल कर वो हसता था जो भी उसके साथ मुमेंट है वो बहुत या अच्छी तरह किसे जीता था उसने हमेशा लोगों का केर किया और किसी को भी उसने हट नहीं किया वो और ने मूवी के फर्स में कहा था कि हम कभी ना कभी तो मीठी जाने वाले हैं हमारा जो टाइम है ये सब का सिमी थे तब तक के लिए हमें स्माइल करते रहना है खुशी के साथ ये लाइफ जिनी है एक ब्यूटिफिल मैसेज के साथ ये मूवी एंड होती है